Hey guys, welcome back. और गाइस मेरी साइकिल लगातार पहाड़ के ऊपर चढ़ाई कर रही है। बहुत ज़्यादा ऊंचाई तो है, लेकिन फिर भी काफ़ी मज़ा आ रहा है साइकिल चलाने में। साइकिल को जब मैं धक्का देता हूँ नीचे उतर के तो लोग काफ़ी गौर से देखते हैं और फिर वो बातचीत करने आते हैं। तो काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है। और मैं नंदगांव से निकला और भैया जी खाना वगैरह सब खिलाए, नाश्ता करवाएँ और आगे बढ़े। तो नामची पहुंचा, नामची से फिर आगे बढ़े तो लगातार बढ़ रहे थे। रास्ते में बहुत सारे लोग मिले, चाय पिलाए, नाश्ता करवाए, नाश्ता दिए भी और आगे बढ़ रहा था। Damthang के आगे मैं एक जगह नाश्ता किया था और फिर उसके बाद आगे बढ़ा और करीब चार पाँच किलोमीटर आगे बढ़ने के बाद फिर एक ट्रक वाले भैया गाड़ी रोके और बोले कि आप चाय वगैरह पी लो। मैं बोला कि नहीं, चाय तो अभी पीछे चार पाँच किलोमीटर पहले नाश्ता वगैरह भी किया है, चाय पिया है। तो बोले नहीं, एक बार फिर से कभी पी लो। तो मैं <laughs> एक ढाबे में चाय नाश्ता करने लगे और वो मेरे बैग में भी डाल दिए। फिर अचानक मुझे ख्याल आया कि मेरा बैग तो छूट गया है पिछले जहाँ पे मैं नाश्ता किया था। तो भैया बोले कि याद है ना कहाँ पे छूटा है? मैं बोला हाँ। तो बोले कोई नहीं, इसे चलो मैं ये कर ले आता हूँ। फिर वो ट्रक लेकर गए साथ में और मुझे लगा कि उधर से फिर कोई गाड़ी में बैठ बैठा देंगे या कुछ करेंगे, लेकिन वो फिर वापस दोबारा उसी ट्रक से मुझे छोड़ने आए। तो इस तरह से जब मतलब मूवमेंट होता है तो दिल <laughs> बाग बाग हो जाता है, गदगद हो जाता है। तो ये मतलब जो Sikkim में लगातार मुझे प्यार मिल रहा है, मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि इतना प्यार क्यों मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है बिल्कुल। तो गाइज़ फिर वो फिर मैं आगे बढ़ा, लगातार चढ़ाई था, लगातार चढ़ाई चढ़ाई चढ़ाई, लोग मिल रहे थे। फिर लगा कि नहीं अब रुकना चाहिए, तो मैं किसी से पूछने लगा कि कहाँ पे रुक सकते हैं, कुछ है तो बताइए। तो एक भैया बताए कि यहाँ से आप Damthang चले जाओ, वहाँ पे एक स्कूल है गांव के बीच में, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ पे भी आर्मी वाले कैंप लगाते हैं, तो आप वहाँ पे चले जाओ। और गाइज़ मैं फिर चल जा रहा था, बीच में बहुत ग्रीनरी आया, बहुत खूबसूरत पहाड़ और केबल कार वगैरह भी था, काफ़ी सारा अच्छे अच्छे जगह थे जिसका मैं इसमें मेंशन करूँगा नाम के साथ। तो इस तरह से और मैं पिक्चर ले रहा था वहाँ पे, जो भी पिक्चर ले रहा था उतना अच्छा नहीं आ रहा था क्योंकि मैं बहुत ऊंचाई पे साइकिल चला रहा था और वहाँ पे बादल ही बादल दिख रहा है। जहाँ पे Damthang जाना था वहाँ पे तो और भी बादल दिख रहा था, जैसे आसमान में जब हम जहाज़ पे चढ़ते हैं ऊपर बादल दिखता है उस तरह से। तो करीब साढ़े चार बजे मैं पहुँचा Damthang और एक दो बच्चे खेल रहे थे फुटबॉल ऐसे रोड पे। तो फिर उनसे पूछा कि यहाँ पे स्कूल कहाँ है Damthang का, तो बताया कि यहाँ से एक किलोमीटर अंदर में जाना होगा। तो गाइस वहाँ से मैं जैसे ही मतलब इंटर किया Damthang की तरफ, स्कूल की तरफ, अचानक से कुहासा आ गया और मैं फिर कैमरा देख रहा हूँ दूसरे साइड, उस साइड बिल्कुल साफ़ है और फिर कैमरा दूसरे ओर मोड़ रहा हूँ, बिल्कुल धुंधला है, बिल्कुल कुहासा है। तो इस तरह से मतलब वेदर है, काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन जब मैं अंदर गया तो बिल्कुल कुहासा में दिख नहीं रहा था। मैं डर गया कि अंधेरा होगा तो फिर मैं कैसे लोगों से बातचीत करूँगा, उनको एकोमोडेशन के लिए बोलूँगा। तो खैर मैं गया और Damthang स्कूल गया। फिर मैं वहीं पे एक कैंटीन है, काफ़ी सारे लोग बैठे हुए थे। मैं उनसे पूछा, आंटी से पूछा कि मैं ऐसे साइकिल यात्रा कर रहा हूँ, यहाँ पर रुक सकता हूँ क्या स्कूल के पास? बोला कि हाँ रुक जाओ। फिर पता चला कि वहीं पे एक स्टाफ रहते हैं, रात में स्टाफ रहते हैं वहाँ पे। तो फिर मुझे और, और भी अच्छा लगा कि चलो अब यहाँ पे एक स्टाफ रहेंगे तो साथ में रहेंगे। मैं काफ़ी देर वेट करते रहा। उसी कैंटीन में मैंने मैगी खाया जो चालीस रुपये का था एक। फिर उनका वेट किया, काफ़ी देर वेट किया। उसके बाद जो उसमें तीन चार लड़कियाँ थी और आंटी थी, वो लोग रात के लिए डिनर बना रहे थे, समोसा। समोसा ऐसे बेचते नहीं लेकिन खुद के लिए बना रहे थे। तो फिर वो बनाए और जब बन गया, जब वो लोग खाने लगे तो फिर बुलाए कि आइए। फिर मैं गया वहाँ पे तो मुझे समोसा वगैरह दिए। मैं उनको पैसा दे रहा था समोसा का तो लिए नहीं। तो इस तरह से रहा। और आठ बजे गार्ड भैया आए और फिर मैं बोला कि आप यहीं पे रहते हैं? बोला हाँ। तो मैं बोला अपना अपने बारे में कि मैं यहाँ पे रुकना चाहता हूँ। तो बोले कि ठीक है कोई नहीं। और बोले कि आप कैंप लगाओगे? मैं बोला कि नहीं, आप ही के साथ सो लूँगा लाइब्रेरी में। तो बोले कि नहीं देखते हैं। फिर वो चले गए और टीचर के पास गए। वो कुछ समय के बाद, एक घंटा के बाद आए, बोले कि कोई नहीं, आप बाहर मत रहो, अंदर ही रह जाओ। और फिर मैं क्लासरूम में सोया। सुबह मैं उठा और फ्रेश होकर मैं जल्दी ही निकल गया और तेमी पहुंचा। तेमी के बाद बिल्कुल ढलाई मिलने वाला था, पूरा ढलाई था। पास में हिमालय का जो चोटी है बर्फ़ वाली वो दिखता है। तो जब मैं स्कूल के पास गया था और एक लड़की थी, उनसे पूछा था कि यहाँ पे रात में टेम्परेचर कितना होता है, तो बोली दो। मैं डर गया कि अरे दो कैसे हो सकता है।
दो तो मैं लद्दाख जब गया था उस समय हो, होता था, यहाँ पे कैसे? तो फिर महसूस करने लगा कि ठंड लग रही है काफ़ी। और जब रात में सोया तो काफ़ी मतलब वाकई में ठंड काफ़ी लगा। और जब सुबह में निकलने लगा तो फिर बर्फ़ की पहाड़ दिखा तो मैं समझ गया अच्छा अच्छा <laughs> इसीलिए ठंड इतना पे यहाँ पे भी ज़्यादा है। और फिर आगे गया और तेमी के बाद मैं अपने साइकिल पे बैठा और रोड चौड़ी है बिल्कुल हाईवे और चाय का बागान, बगल में हिमालय का पर्वत दिख रहा था, बिल्कुल बेहद ज़बरदस्त वो सीन था, व्यू था। और मैं चालीस के स्पीड में, तीस के स्पीड में जा रहा हूँ ब्रेक लगा लगा कर। और उसी बीच में एक बच्चा आया, वो मेरी साइकिल स्पीड थी, वो बोला रोकिए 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 भैया प्लीज़ रोकिए। तो मैं रोका और काफ़ी मतलब बुज़ुर्ग जैसे वो बात कर रहा था, बिल्कुल छोटा सा बच्चा लेकिन बुज़ुर्ग टाइप से बात कर रहा था। तो फिर हम बात करने लगे, वो पूछा कहाँ से आ रहे हैं, क्यों साइकिल कर रहे हैं, इस तरह से बोला कि मुझे भी साइकिल चलाने का शौक़ है, मैं भी चलाऊँगा साइकिल। और फिर वो बोलने लगा कि मैं इसको चलाऊँ क्या? मैं बोला अरे तुम तुम छोटा कैसे चला पाओगे? तो नहीं आप पकड़ लो। तो फिर मैं सोचा चलो मना नहीं कर पाया, फिर मैं उसको पकड़ा और फिर उसको बैठाया। और साइकिल चलाने की ज़रूरत नहीं थी, धक्का धक्का देने की ज़रूरत नहीं नहीं था क्योंकि ढलाई थी, तो वो चलने लगा। कुछ देर के बाद मैं बोला कि चलो अब उतर जाओ, तो नहीं नहीं भैया थोड़ा सा और, थोड़ा सा और, ऐसे करते करते दो तीन मिनट वो आ, साइकिल चलाया। उसके बाद फिर उतरा, फिर काफ़ी सारे बातें की और फिर पता चला कि वो Damthang ही स्कूल में पढ़ता है। तो उसके साथ मैंने एक पिक्चर लिया जो आप देखें। इस तरह से फिर मैं आगे बढ़ा, आगे बढ़ते बढ़ते फिर रानी पुल के पहले एक भैया मिले, सुरेश भैया, और वो टीचर हैं। काफ़ी अच्छा लगा उनसे मिलकर। वो बोले कि आपको Gangtok में अगर आपको किसी प्रकार का दिक्कत होगा रहने का तो आप मुझे फ़ोन कीजिएगा। और वो रानी पुल के पहले ही खाना वगैरह खिलाए, फिर मैं वहाँ से निकला। जब मार्केट में मैं थोड़ा सा एंट्री किया तो फिर पता चला कि यहाँ पे गुरुद्वारा भी है। मैं काफ़ी खुश हो गया कि चलो गुरुद्वारे में ठहरेंगे। और फिर मैं आगे बढ़ा और गुरुद्वारा पहुँचते पहुँचते पाँच बजे पाँच बज गया, फिर शाम हो गई। फिर मैं पूछा कि यहाँ पे रुक सकते हैं क्या, तो वो मना किए कि नहीं ये आर्मी गुरुद्वारा है, यहाँ पे आर्मी वाले रहते हैं। फिर मैं बोला अब शाम हो गया प्लीज़, तो बोले कि नहीं नहीं आप कहीं और थोड़ा देख लीजिए। फिर उसी में से एक और पुलिस वाले थे, वो बोले कि ठीक है रहने दीजिए। तो फिर दोनों बोले कि नहीं नहीं, फिर दोनों आपस में उधर गए बात करने, तो बोले कि ठीक है मेरी ज़िम्मेदारी रहेगा, कोई नहीं आप रुकने दीजिए।
तो रुका मैं वहाँ पे और फिर वो बोले कि जाइए आप, एक और पुलिस वाले से बोले, भैया से बोले, वीर जी से कि जाइए इनका सेवा कीजिए। फिर मैं गया, चाय वगैरह सब, जलेबी वगैरह मिला। मैं पूछा भी कि यहाँ पे जलेबी कैसे, तो बोले कि मंगवाए थे। तो इस तरह से रहा। फिर रात में खाना वगैरह हुआ और मैं सोया, कुछ कुछ वीडियो वगैरह बनाया। और गाइज़ मैं दो तीन दिन से सोया आ, नहाया नहीं था, तो गर्म पानी मिला, मैं नहाया। और उसके बाद फिर नौ बजे मैं वहाँ से निकला। जब निकल रहा था खाना वाना खाकर, तो फिर से भैया जी अंगूर दिए कि लो रास्ते में काम आएगा। और फिर बहुत सारे लोग वहाँ पे थे, बातचीत कर रहे थे, उनको काफ़ी अच्छा लग रहा था, बता रहे थे कि देखिए ये पठानकोट से आए हैं। और वहाँ पे ज़्यादातर लोग गुरुद्वारे में जो थे पंजाब से ही थे। तो इस तरह से तीन से पाँच तारीख का दिन मेरा रहा। यहाँ पे गुरुद्वारे में रुका और Damthang में स्कूल में रुका। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। तो उतना डर भी नहीं लगता है, मुझे पता है कि मैं कहीं ना कहीं रहने के लिए मैं ढूंढ लूँगा। तो गाइज़ ये एक्सपीरियंस रहा। मेरे वीडियो में और क्या सुधार करना चाहिए आप हमें ज़रूर बताएं, और लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें अगर आपको अच्छा लगा हो तो। चलिए फिर मिलते हैं।